ऐसा कहा जाता है कि अगर आपने कोई बिजनेस स्टार्ट किया और वो चल गया तो समझो भगवान की कृपा हो गई, पूरी फैमिली में पैसों की बारिश हो जाती है। और इसीलिए मैं आपके सामने एक ऐसा बिजनेस लेके आ रहा हूं जो कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से है और बाकी सारी कंपनी से बहुत ही ज्यादा अलग और यूनिक है। इसे ग्रो करने से दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Divis Laboratories के ऊपर और जानेंगे कि इस कंपनी में ऐसा क्या स्पेशल है जो इसे एक यूनिक कंपनी बनाता है। वॉरेन बफेट ने कहा है कि try to find a business with a wide and long lasting moat around it, surrounding and protecting a terrific economic castle with an honest lord in charge of the castle. तो आप देखिए, जैसे ये किला है तो आपका बिजनेस इस किले के तरह होना चाहिए और बिजनेस का मैनेजमेंट जो उसका ओनर है वो एक राजा के तरह होना चाहिए जो कि ईमानदार हो, चालाक हो और पावरफुल हो। इस किले को आप देखिए, चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है। ये पानी एक मोट का काम कर रहा है क्योंकि इस पानी की वजह से दुश्मन इस किले पे अटैक नहीं कर सकते हैं, तो ये पानी इस किले को प्रोटेक्ट कर रहा है। उसी तरह से जब हम कोई बिजनेस एनालाइज करते हैं, रिसर्च करते हैं या फिर स्टार्ट करते हैं, तो रिसर्च के टाइम पे हमें उस बिजनेस का मोट आइडेंटिफाई करना चाहिए। अगर किसी बिजनेस के पास कोई मोट नहीं है तो वो ज्यादा दिन पैसे नहीं कमा पाएगा। क्यों? क्योंकि उसके कल को कॉम्पिटिटर्स आ जाएंगे और उसे हरा जाएंगे। तो इसीलिए किसी बिजनेस में मोट का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि वो मोट एक बिजनेस को प्रोटेक्ट करता है कॉम्पिटिटर से। जैसे ये पानी इस किले को प्रोटेक्ट कर रहा है दुश्मनों से। अगर मैं आपसे बोलूं कि मैं आपको खूब सारा पैसा दे रहा हूं और आप एक फार्मास्यूटिकल कंपनी स्टार्ट करो, तो आप मुझसे तुरंत बोलोगे कि हाँ मैं स्टार्ट कर दूंगा, मैं टैबलेट बनाऊंगा, कैप्सूल बनाऊंगा, सिरप बनाऊंगा, इंजेक्शन बनाऊंगा। तो यहाँ पे फिर मैं आपसे क्वेश्चन करूंगा कि भाई आप ऐसा कर क्या रहे हो जो बाकियों से अलग है? आप ऐसा क्या कर रहे हो जो इंडिया की बाकी कंपनीज नहीं कर रही या दुनिया की बाकी कंपनीज नहीं कर रही? चलो मान लो आपने टैबलेट, कैप्सूल, सिरप, इंजेक्शन बना भी दिया किसी बीमारी से रिलेटेड, बाकी कंपनीज भी दुनिया की वही सब कर रही हैं, आपको उनसे कम्पीट करना पड़ेगा, आप उन्हें हरा नहीं पाओगे। एक से एक बड़ी बड़ी कंपनीज हैं दुनिया में, आप उनको कम्पीट नहीं कर पाओगे जल्दी और लास्ट में आप सरेंडर कर दोगे और हिम्मत हार जाओगे। मुरली कृष्णा डीवीज जो कि इस कंपनी के ओनर हैं, उन्होंने कुछ हट के सोचा।
उन्होंने सोचा कि जो सब कर रहे हैं वो मैं नहीं करूंगा और जो कोई नहीं कर रहा है वो मैं करूंगा। उन्होंने डिसाइड किया कि वो 100% कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर बनेंगे, मतलब सर्विस प्रोवाइडर। मतलब ये कि वो अपनी कोई मेडिसिन, कोई दवा, कोई सिरप नहीं बनाएंगे, वो दूसरी कंपनीज के लिए काम करेंगे और दूसरी कंपनी रिसर्च करके जो भी दवाएं बना रही हैं वो अपना केमिकल फॉर्मूला शेयर करेंगी, वो बताएंगी कि क्या करना है, क्या बनाना है और वो बनाएंगे। और यही चीज Divis Laboratories को बनाती है इंडिया की एक यूनिक कंपनी जिसका एक यूनिक बिजनेस मॉडल है, और ये है इसका मोट नंबर वन। इंडिया में कोई भी कंपनी 100% कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग नहीं करती है, लेकिन वर्ल्ड में बहुत सारी कंपनीज हैं जो ये काम करती हैं। बट इस कंपनी को फायदा ये है कि ये कंपनी बहुत ही लो कॉस्ट सर्विस प्रोवाइड करती है। उसका रीजन ये है, आप समझ लो कि जैसे इन्फोसिस और टीसीएस पैसा बनाती हैं, क्योंकि इन्फोसिस और टीसीएस यूएस वालों को सर्विस प्रोवाइड करती हैं और डॉलर और रुपी का जो डिफरेंस है उसका फायदा इन्हें मिलता है। सेम यही फायदा ये कंपनी कर लेती है। तो अगर कोई कंपनी यूएस की है जो कि कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर है, उसको लोग उतना काम नहीं देंगे जितना इस कंपनी को दे देंगे, क्योंकि यूएस वालों को बहुत सस्ता पड़ जाता है जब वो इंडिया और चाइना जैसी कंपनी को आउटसोर्स कर देते हैं अपना मैन्युफैक्चरिंग का टास्क। और यही एक रीजन है जिसकी वजह से ये बाहर की सारी कंपनीज को बहुत ही आसानी से बीट कर देती है। और इंडिया की बात करें तो इंडिया में तो इसके जैसा कोई है ही नहीं, और इसीलिए ये हो जाता है इसका मोट नंबर टू। इंडिया की जो सारी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं वो अपनी अपनी दवा बनाने में बिजी हैं, इसीलिए Divis Laboratories के लिए इंडिया में बहुत ही कम कंपटीशन है और ये हो जाता है इसका मोट नंबर थ्री। अगर इंडिया की फार्मास्यूटिकल कंपनीज चाह भी लें तो भी Divis Laboratories से कंपीट नहीं कर सकती हैं। उसका रीजन ये है कि इंडिया की कंपनीज खुद की दवाएं बनाती हैं, खुद की दवा बनाती हैं, उसकी मार्केटिंग करती हैं, उसका डिस्ट्रीब्यूशन करती हैं और लोग यूज करते हैं। लेकिन Divis Laboratories खुद की दवा नहीं बनाती है। तो ऐसे में क्या होता है कि अगर इंडिया की फार्मास्यूटिकल कंपनीज बाहर की कंपनी से काम मांगें तो बाहर वाली कंपनी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे मैन्युफैक्चरिंग करवाने से हिचकिचाएगी, इंडिया की कंपनीज को काम नहीं देगी। उसका रीजन ये है क्योंकि जब वो इंडिया की कंपनीज को काम देंगी तो उन्हें अपना केमिकल फॉर्मूला शेयर करना पड़ता है। ऐसे में अगर इंडिया की कंपनी उनकी दवाओं की रिवर्स इंजीनियरिंग कर ली तो इंडिया की कंपनीज उनकी दवा को कॉपी करके अपनी खुद की दवा बना के मार्केट में लॉन्च कर देंगी। तो हर कंपनी को ये डर होता है कि कहीं दूसरा उसके प्रोडक्ट को कॉपी करके वैसा ही प्रोडक्ट बना के लॉन्च ना कर दे, और हमेशा ऐसा ही होता है मार्केट में, और इसी वजह से कंपटीशन क्रिएट होता है। तो बाहर की कंपनीज हमेशा हिचकिचाती हैं इंडिया की कंपनीज को काम देने से, और इंडिया की कंपनीज करती भी यही हैं, बाहर की कंपनीज की दवा उठाती हैं, उसके रिवर्स इंजीनियरिंग करती हैं और कॉपी करके सेम वैसी ही दवा इंडिया के मार्केट में लॉन्च कर देती हैं। लेकिन ये चीज Divis Laboratories के साथ नहीं है। Divis Laboratories को आसानी से कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है, बहुत ही आराम से बाहर की कंपनियां इसको काम दे देती हैं। क्यों? क्योंकि ये बाहर की कंपनियों से क्लियरली बोलता है कि देखो, हम लोग कोई भी दवा मार्केट में लॉन्च नहीं करते हैं, ये हमारा बिजनेस ही नहीं है, हम सिर्फ दूसरों की हेल्प करते हैं वैक्सीन बनवाने में। तो आप जो भी वैक्सीन बोलोगे, जो भी मॉलिक्यूल बोलोगे, जो भी रॉ मटेरियल बोलोगे, हम बना के आपको देंगे। जैसा आप बोलोगे वैसा बनाएंगे, जैसी क्वालिटी का आप बोलोगे वैसी क्वालिटी का बनाएंगे। तो इस वजह से बाहर की जो कंपनीज हैं वो Divis Laboratories को अपना काम देने में हिचकिचाती नहीं है और कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे इसे खूब सारा काम मिलता है, और इसीलिए ये हो जाता है इसका मोट नंबर फोर। तो Divis Laboratory को फर्क नहीं पड़ता कि कौन सी कंपनी दुनिया की बेस्ट कंपनी है, उसको फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया में कौन सी वैक्सीन बनाई जा रही है। कोई भी वैक्सीन बनेगी उसे काम मिल जाता है, चाहे कोई भी कंपनी हो उसे काम दे देती है। इसीलिए Divis Laboratory active pharmaceutical ingredients बनाती है। मतलब ये इंग्रेडिएंट्स दवाओं में यूज होते हैं। जो भी कंपनी कोई दवा बनाती है तो उसमें जो जो चीजें यूज होती हैं रॉ मटेरियल्स, वो इससे बनवाती हैं। आजकल लोगों की लाइफ बढ़ गई है, लोग ज्यादा लंबे समय तक जी रहे हैं क्योंकि आज लोगों के पास दवाएं अवेलेबल हैं जिनसे वो अपनी बीमारियां ट्रीट कर लेते हैं। लेकिन कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो जनरली लोगों को हो ही जाती हैं, जैसे आर्थराइटिस। आर्थराइटिस एक ऐसी बीमारी है जो एक एज के बाद हो ही जाती है। तो ऐसे में अगर लोग नब्बे या सौ साल तक जीते हैं तो लोग काफी लंबे समय तक डेली बेसिस पे आर्थराइटिस की दवा यूज करते रहते हैं। और मैं आपको बता दूं कि आर्थराइटिस की दवा में जो केमिकल यूज होता है उसका नाम है नेप्रोक्सेन, और Divis Laboratory वर्ल्ड की लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है इस केमिकल की, जिसका नाम है नेप्रोक्सेन।
मतलब दुनिया में कोई भी बंदा अगर आर्थराइटिस की दवा यूज कर रहा है तो समझ लो वो Divis Laboratories का प्रोडक्ट यूज कर रहा है। वर्ल्ड में नेप्रोक्सेन की मैन्युफैक्चरिंग और भी कंपनीज किया करती थी, लेकिन वो ट्रेडिशनल तरीके से करती थी। वो केमिकल्स का यूज करती थी जिसके वजह से पोल्यूशन होता था और कॉस्ट भी हाई हो जाता था। बट इन्होंने एक ट्रिक लगाई। Divis Laboratory ने सोचा कि क्यों ना हम केमिकल की जगह एंजाइम्स यूज करें। एंजाइम्स का यूज करने से पोल्यूशन कंट्रोल में हो जाएगा और कॉस्ट लो हो जाएगा। ये थिंकिंग इनको एक कॉम्पिटिटिव एज प्रोवाइड कर दी, जिसकी वजह से जिन भी कंपनीज को नेप्रोक्सेन बनाने का कॉन्ट्रैक्ट मिलता था उनका सारा काम छिन गया और उनका सारा काम इस कंपनी को दे दिया गया। तो इसीलिए अब ये कंपनी नेप्रोक्सेन केमिकल की वर्ल्ड्स की लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। ये कंपनी कफ सिरप में यूज होने वाला केमिकल भी बनाती है जिसका नाम है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन। इसी तरह से ये कई सारे और भी केमिकल्स बनाती है। तो बेसिकली इसका बिजनेस जो है, इसके बिजनेस को 50-50% में डिवाइड करो तो दो जगह से इसके पैसे बनते हैं। पहला है generic API segment. Generic API मतलब फॉर एग्जांपल क्रोसिन में पैरासीटामोल यूज किया जाता है, तो पैरासीटामोल एक जेनरिक है, तो ये जेनरिक की मैन्युफैक्चरिंग करती है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, और ये जो है 25 प्रोडक्ट्स के ऊपर की मैन्युफैक्चरिंग करती है। और रिमेनिंग 50% का जो पैसा आता है वो इसको आता है कस्टम सिंथेसिस ऑफ एपीआईज। तो बेसिकली जब कंपनीज कोई नई दवाओं की रिसर्च करती हैं बाहर की कंपनीज, तो इस कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट देती हैं और वो जो है नए नए मॉलिक्यूल्स, नए नए कंपाउंड्स इससे बनवाती हैं। तो ऐसे ऐसे कंपाउंड जो बने भी ना हो, तो ये कंपनी उन कंपनी यूएस की कंपनीज के साथ मिलके कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ऐसे ऐसे मॉलिक्यूल्स और केमिकल्स बनाती है जो कि नए तरह के हैं, जो अभी तक बने नहीं हुए हैं। तो इससे रिलेटेड काम जो कस्टम सिंथेसिस का काम है वो दुनिया की जो टॉप 10 फार्मा कंपनीज हैं उनमें से 6 कंपनीज इस कंपनी को काम देती हैं, जो कि यूएस बेस्ड हैं, यूरोपियन बेस्ड हैं, जापान बेस्ड हैं और लास्ट 10 ईयर से कंटिन्यूअसली इसको काम देती चली आ रही हैं। Divis Laboratory वाले इनऑर्गेनिक एक्सपेंशन अवॉइड करते हैं, मतलब जो एक्सपेंशन एक्विजिशन के थ्रू होता है वो ये अवॉइड करते हैं।
इनका मानना यह है कि सपोज इंडिया है तो इंडिया में जो इनका बिजनेस मॉडल है वैसा बिजनेस मॉडल किसी और कंपनी का है ही नहीं। इसी रीजन से ये इंडिया की किसी भी कंपनी को एक्वायर नहीं करते हैं और जो बाहर की कंपनी है उसको भी ये एक्वायर नहीं करते हैं, क्योंकि इनका मानना है कि जो बाहर की कंपनीज होती हैं उनका कल्चर अलग होता है, तो उस कल्चर को प्रॉपर करने में इनको मेहनत लगेगी और उसकी कोई गारंटी नहीं कि सब कुछ मैच हो पाए। तो ये कहते हैं कि हम लोग को जब भी ग्रो करना होता है तो हम खुद से ऑर्गेनिक ग्रोथ करते हैं, खुद अपने ही प्लांट्स को, रिसर्च स्टेशन को जो है एक्सपेंड करते हैं। ये खुद बोलते हैं कि इन्हें बहुत बार बाहर की कंपनीज से, जो कि कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, वहां से खूब ऑफर मिलता है और वो लोग बोलते हैं कि मेरी कंपनी एक्वायर कर लीजिए, क्योंकि वो उतने प्रॉफिटेबल नहीं है। तो ये बोलते हैं कि इनको बहुत बार ऐसा होता है कि गोल्डन प्लेट पे साफ कपड़े के ऊपर कैश रख के ऑफर किया जाता है कि भाई आप मेरी कंपनी खरीद लो, बट ये साफ मना कर देते हैं। अब मैंने इस कंपनी की इतनी तारीफ कर ही दी है तो मुझे आपको दिखाना जरूरी है कि ये कंपनी कितने पानी में है। तो चलिए हम Divis Laboratories को कंपेयर करते हैं डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी से। डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी को सब लोग जानते हैं, इसका नाम बहुत फेमस है, इसकी दवाएं मार्केट में सब यूज करते हैं, लेकिन Divis Laboratories को ज्यादा कोई नहीं जानता। तो अब पैसे कमाने के पॉइंट ऑफ व्यू से कि कौन कंपनी आपको ज्यादा पैसे बना के देगी लंबे समय में, चलिए हम कंपेयर करते हैं डॉक्टर रेड्डीज और डीवीज को। सिर्फ 2019 का ही डेटा लेते हैं और देखते हैं कि नेट प्रॉफिट मार्जिन किस कंपनी का ज्यादा है। डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी का 12% का नेट प्रॉफिट मार्जिन है, जबकि डीवीज का 27% का। आप देखिए, आप कंपेयर करिए, डॉक्टर रेड्डीज कहीं पे भी नहीं है इसके सामने। Return on equity doctor Reddy's का है 13%, जबकि डीवीज का है 19% का। यहाँ पे भी डीवीज ने फेल किया डॉक्टर रेड्डीज को। Return on capital employed doctor Reddy's का है 14% और Divis Laboratories का है 25%। यहाँ तो बहुत ही साफ तरीके से बीट किया। यहाँ से एक चीज तो क्लियर दिख रही है कि नाम तो फेमस है डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज का, लेकिन असली पैसे अगर कोई छाप रहा है तो वो है Divis Laboratories.
तो दोस्तों, ये थी मेरी रिसर्च Divis Laboratories के ऊपर। लेकिन मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मैंने इस वीडियो में जैसे मोट्स बताया है जो कि ये कंपनी को प्रोटेक्ट करता है, अगर इस तरह का मोट आपको किसी और कंपनी में भी दिखता है तो आप ज़रूर से मेरे किसी भी वीडियोस पे कमेंट करके मुझे बता दें, जिससे मैं वो पॉइंट आपके साथ डिस्कस कर सकूँ और हो सके तो उस पे वीडियो बना के बाकी सबको इन्फॉर्म कर सकूँ। Thank you for watching this video. Bye bye.